केंदर सरकार ने ड्राइबिंग लाइसेंस से जुड़े एक नियम में बड़ा बदलाव किया है और सरकार की ओर से इस बदलाव को क्रांतिकारी करा दिया गया है इसका सबसे जादा फाइदा उन लोगों को मिलेगा जो पड़े लिखे नहीं है तो आईए जानते हैं कि क्या है ये क्रांतिकारी बतलाव दरसल सडक परिवहन एवं राजमाग मंत्रालाई ने रोजगार के अपसरों को बढ़ाने के लिए driving license के लिए minimum educational qualification की जरूरत को समाप करने का फैसला किया है मतलब ये कि अगर आप रोजगार के अपसर बढ़ाने के इरादे से बस, ट्रक या माल डुलाई के अन्य बाहरों को चलाने के लिए license पाना चाते हैं तो अब आपको आटमी पास नहीं करना पड़ेगा बता दें कि अब तक license के लिए आटमी तक की पढ़ाई करना जरूरी माला जाता था इस बदला के संबंद में जानकारी देते हुए cabinet मंतरी नितिन गटकरी ने अपने official twitter account पर लिखा कि समाज में कम पड़े लिखे लोग और गरीब लोग driving से रोजगार की संबावना तलाशते हैं सरकार ने आटमी तक की पढ़ाई की अनिवारता हटा दी है जिससे उनकी पढ़ाई के कारण रोजगार ना रुके ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में भी 22 लाग से अधिक ड्राइवरों की कमी है इससे लाखों की जिंदिया बहतर हो सकती है अब आपको बता दें कि Central Motor Vehicle Rules 1989 के नियम आठ के तहट ट्रांस्पोर्ट वहिकल ड्राइवर बनने के लिए कक्षा आठ पास होना जरूरी है लेकिन अब इस प्रवधान को संसोधित किया जाएगा केंद्रियो मोटर बहान 1989 के अनुच्छेद 8 में संशोधन करने के लिए एक प्रक्रिया भी शुरू की गई है और इस संबंद में एक मसोधा तियार कर जल्द ही अधिसूचना जारी की जाएगी हाला कि नियम में बदलाव के साथ ही मंत्रालय ने ये भी कहा है कि सडक सुरक्षा के नियमों से कोई भी समझोता नहीं किया जाएगा और इसमें सरकार ने सुरक्षा सुनिच्चित करने के लिए ड्राइवरों को ट्रेनिंग देने की भी विवस्था की है सडक परिवहन एबम राजमाग मंत्रालय की ओर से जारी बयान के मताबिक देश में कई ऐसे बेरोजगार विवक हैं जो अपचारिक तोर पर सिक्षित नहीं हैं लेकिन स्किर्ड हैं इस कदम से कई बेरोजगारों को भी लाफ मिलेगा देश में विशेश रूप से गाओं में बड़ी संख्या में ऐसे बेरोजगार हैं जिनके पास डिग्रिया नहीं हैं वे अपचारिक तोर पर सिक्षित नहीं होते हुए भी साक्षर और कुशल हैं मंत्रालय की इस पहल से उन्हें रोजगार के मौके भी मिलेंगे ये सरकार की तरब से उठाया गया बहुत ही बड़ा कदम है जिससे बड़ी संख्या में बेरोजगार लोगों को रोजगार भी मिल सकता है इससे विशेश रूप से युवाओं के लिए रोजगार के अपसर खुलेंगे यहां आपको ये भी जान लेना ज़रूरी है कि आखिरकार लाइसेंस किसे और कैसे मिलेगा तो चलिए आपको बताते हैं लाइसेंस लेने की सबसे पहली शर्ती होगी कि ड्राइबर का पड़ा लिखा होना ज़रूरी है और दूसरा परिवहन बिभाग का स्कूल ये लिख कर देगा कि ये ड्राइबर संकेत पड़ सकता है सभी लॉजिस्टिक को भी समझ सकता है या नहीं उसके बाद ही लाइसेंस दिया जाएगा अब आपका सरकार के इस बड़े कदम पर क्या सोचना है हमें जरूर बताएं